हाई गाईज वेलकम टू एम्बीज मान केव आजकल मेरे घर में लॉगडाउन लगा हुगा है आई नो कि वह वाला लॉगडाउन तो खुल चुका है बट मेरी बीवी ने मेरे लिए दूसरा लॉगडाउन लगा दिया है वह लिए कि आप किसी भी वाइन शॉप में नहीं ज कि मुझे ऐसी बॉटल मैं ख़ड़ा होजाता हूं इस अपने लिए बॉटल को बोटbul कुछ बॉटल को जातए कि यहार यह बॉटल इतनी सुनदर है इतनी मृक्वर कि अपने जब होम बार में इन बॉटल्स को लगाएंगी तो जो शान है हमारे बार की वो अलग होगी और मैंने यह चीज़ देखिए कई लोगों में कि वो यह बॉटल्स खरीद के लाते हैं ताकि होम बार में सजा सके विच इस गुड़ थिंग लेकिन उसके बाद कभी वो खोलते नहीं है ऐसे कैसी पड़ी रह जाती है वो बॉटल और मेरे इसाब से थोड़ी सी नाइन साफी है क्योंकि कुछ जो इतनी अच्छी होती है और अबुट से प्रॉबली कि कोई भी ऐसी विस्की नहीं है जो ना खुलने के लिए बनी है हर विस्की को खोलना चीए चा आपको अपनी तरफ अट्राट करती है जिस्ट बाइ दर लुक्स और दोस्तों आज की वीडियो को स्पॉंसर करने के लिए मैं थैंक्स बोलना चाता हूं शिवराज मात्रे जी को जी हाँ शिवराज मात्रे जी बहुत टाइम से इस चैनल के रेगुलर स्पॉंसर है और यह जर्नी में तो जो बेसिक कंसेप्स होते हैं शेर मार्केट में इन्वेस्ट करने के वह आप इस बुक से बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं यह बुक हिंदी और इंडिश दोनों में अवेलेबल है आमजोन पर अवेलेबल है एबुक के फॉर्माट में तो इसे आप अपने मो अजेट विस्की एंटिकोटी ग्लू यह फिर जिसे मैं कहता हूं सस्ती रॉयल सेल्यूट यह बाद मेरे बचपन की है उस टाइंपर मैं बहुत छोटा बालग को अगरता था मैं खुद पीता नहीं था and I remember कि जब normally आप alcohol की bottles दिखते थे तो आप बहुत ही simple plain transparent color की होती थी square या round shape में और मैं आप लोग को बता चुकों अपने antiquity के review के वीडियो में कि मेरे जो मामा जी है he is a big fan of or at least used to be a big fan of antiquity तो जब उनके मैं घर जाता था तो उनका जो पूरा home bar सजा होता था antiquity blue की bottles के साथ और हाला कि मैं पीता बनी था उस टेम पर और ना ही मैंने puberty क्रॉस करी थी लेकिन जब भी वो bottles देखता था उनके घर पर में तो एक excitement ही आ जाती थी लगता था कि यार यह जो bottles है जो विस्की होगी ना जरूर कोई premium विस्की होगी next level की थोड़ी महंगी विस्की होगी चाहे अंदर की विस्की जैसी भी हो but we have to agree कि जो bottle है antiquity की बहुती सुन्दर लगती है at least काफी different लगती है as compared to other bottles जो हम उस price range में देखते है and जब आप आप आपकी नजर पड़ेगी अगर आप नॉर्मली नहीं पीते और आपको आपकी जब पहली नजर पड़ेगी उसकी bottle बे तो आपको लगेगा कि इस विस्की में कुछ बात है तो इसे अपने home bar में सजाना चाहिए second whiskey in the list जिसको देखके मेरी भावनाय खड़ी होगी थी वो है Johnny Walker की White Walker, the limited edition for Game of Thrones fans. I'm sure आप में से जाहतों लोगों ने Game of Thrones जरूर देखा हुआ, बहुत ही amazing series थी at least till the last season और जब ये विसकी launch की गई in collaboration with Game of Thrones, so I knew कि मुझे विसकी ये bottle खरीदनी ही खरीदनी है. Bottle को काफी सुन्दर तरीके से डिजाइन करा गया था, I think for any Game of Thrones fans, especially जो passionate fans, उनके एक must have था in their collection for their home bar, और जैसी आप Bottle को freezer में रखो, text लिखा जाता है, Bottle के color change हो जाते हैं, Bottle का जो design था, it was as amazing as the Red Wedding, लिकिन जैसी Bottle को खोलो, ढक्कन खोलो, जो Bottle का विसकी का टेस्ट था, It was like the last season of Game of Thrones, बहुत ही बेकार विसकी थी, honestly, मैंने टेस्ट करी है, असलिए खोली नहीं मैंने Bottle, थर्ड विसकी इंदर लिस्ट, जिसको देखके आप सब लोगों की भावनाय खड़ी होगी, Dalmore, जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था, तो मुझे सिव एक ही विसकी की request आती यह, and it was an okay whisky, not, I would not say that it was a good whisky, but not as amazing, the bottle looks really, really beautiful, a must-have in your collection, a must-have in your home bar, एसा कुछ नहीं कि बहुत कुछ बहुत कुछ स्पेशलर्स की Bottle में, it's a very simple design with a symbol of Royals Tag in the front, but वही जो simplicity is bottle की, जो shape की, वही उसे attractive बनाती है, and I have to say that, जब समने होम बार में बहुता हूँ बोटल को, तो उसकी जो लुक है वो अलगी लगती है, and I'm thinking कि Dalmore Whisky को शायद एक रिव करा जाये, because it has been at some time, कि हमने उसको रिविजित नहीं किया है, and I think it deserves another go, especially जब हम इतनी सारी प्रीम विस्की के रिविव कर रहे है, what do you guys think, कि आप लोग दिखना चाहेंगे, Dalmore का एक रिविव, रिविजित, फोर्थ विस्की in the list, जिसको देखके पूरी दुनिया की भावना विस्की, a विस्की, which is extremely difficult to find, लेकिन जिसको भी मिलती है उसकी बॉटल, वो शो अफ करने से ब्युकल भी कतराता नहीं है, because बॉटली है, it's a beautiful bottle, and the विस्की inside it is also really, really good, I am really fortunate कि मेरे कलेक्शन में है, but मैं भी उन बोग में से ये कुछ शायद कि जिसके बास बॉटल तो करें इसका रिव्यू, but there is no doubt that it is one of the most beautiful bottle to have in your home bar, the rounded shape, the cuts in the bottle, या फिल जो specially designed, इसका कॉक है, they all make this bottle so attractive, so attractive that you feel like, चाहे जितने की वी यो, इसको तो अपने होम बार में रखना है, हाला कि बहुत अदा मेंगी बॉटल नहीं है, I think I bought it for around 7-8 thousand rupees, which is expensive you can say, but इतनी भी जादा expensive नहीं है, because black में बिक्ती है, विसकी almost 25-25 हजार रुपे की, but अगर आप नॉमल MRP ले खरीते हैं, then you can get it for much less than that, but the problem is, कि आपको कहीं मिले की नहीं, इंडिया में बिलती है, but if you go out, if you travel abroad, या duty-free में जाते हैं, then try to look for this bottle, because जब आप इस bottle को देखेंगे, तो बॉटल ही आपको कारेगी, 5th whiskey in the list, और मैंने ये whiskey कई लोगों के collection में देखी है, बहुत सारे friends है मेरे, जिनके पास मैंने ये whiskey के bottle लेखी है, but किसी ने भी खोली नहीं है, और वो है Hibiki Harmony, yes, Hibiki Harmony ज आया था, that it is one of the most tastiest whiskey, which I have ever tasted, but उस whiskey से जादा जो शायद और बेमिसाल चीज है, वो है उसकी bottle, the bottle of Hibiki Harmony is really, really beautiful, ऐसी bottle है, जिससे आपको मन करेगा कि आप इस bottle को कभी खोले ही ना, और अगर जब खोल लेंगे तो मन करता है कि इस whiskey को चल्दी खतम करें, ताकि फिरम बॉट बॉटल को as a decanter use करें, I am somebody जिसे simplicity पसंद आती है, बहुत जादा अजीब गरीब जो shapes होती है बॉटल की वो पसंद नहीं आती है, I try to go for simple looking bottle, और मुझे वह अट्राक करती है, and I feel that Hibiki Harmony is the perfect definition of simplicity, जो बॉटल है, I personally feel that it is one of the most attractive bottle you can keep in your home bar, but वही मैं बोलूंगा कि लोग थोड खोलते नहीं है, टेस्ट नहीं करते है, because that is one whiskey, जो हर इंसाम को जिंदगी में जरूर जरूर टेस्ट करनी चीए, especially if you can afford it, and if you have a bottle, then go and open the bottle, बॉटल आपके होंबार में रहेगी, खोले के बाद भी आपके होंबार में रहेगी, so go and open the bottle and try it out, but yes, I have to agree कि it is a beautiful bottle to have in your home bar, आप पताईए कि कौन सी ऐसी बॉटल है, जसको देखके आपकी भावनाएं भी खड़ी होधाती है, I will be looking forward to know, बताईए मुझे कमेंट्स में, लाइक करिए वीडियो को, शेर करिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल पर सब्सक्राइब करिए, मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए चेर्स!